नमस्कार दोस्तों, मेरे चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज इस video में मैं आपको बताऊंगी एक ऐसा आसान यूनिक ऑयलिंग ट्रीटमेंट आपके बालों के लिए, जो कि आपके बालों को ऑयल के तो सारी गुडनेस देता ही है, साथ ही साथ एक हेयर मास्क के इक्वल है। तो आपके बालों को बेहद खूबसूरत बनाएगा ये, और साथ ही साथ आपके बालों को झड़ने से रोकता है और लंबा बनाता है। तो बिना देर किए चलिए स्टार्ट करते हैं। बहुत सिंपल रेमेडी है गाइस। उससे पहले मैं आपको बता दूं, अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो जल्दी से इस चैनल को कर दे सब्सक्राइब। पास ही दिखेगा एक छोटा सा बेल बटन, उसे दबाना ना भूलें ताकि मेरे आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन आप तक आते रहे। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिएगा एंड इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। Let's start the video. तो गाइस सबसे पहले एक बाउल और स्पून ले लें। अब इसमें मैं ऐड करने वाली हूँ सबसे पहला और सबसे मेन इंग्रेडिएंट जो है वो है कैस्टर ऑयल। जी हाँ, आप सभी को पता होगा कि कैस्टर ऑयल कितना बेनिफिशियल है हमारे हेयर्स के लिए। तो मैं यहाँ पे लेने वाली हूँ three spoon castor oil. Castor oil से हमारे हेयर्स को एक अच्छा सा शाइनिंग मिलता है, एक अच्छा सा ग्लो मिलता है और Hairgrowth में ये बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है। अब जो नेक्स्ट इंग्रेडिएंट है, सेकंड इंग्रेडिएंट, वो है ग्लिसरीन। तो मैं यहाँ पे ग्लिसरीन ऐड करूँगी वन स्पून। गाइस इसे बनाना बहुत ही आसान है और मैं आपको बता रही हूँ कि वीक में अगर आप कम से कम दो बार इसे अप्लाई करेंगे ना तो आपको खुद ब खुद इसका इफेक्ट दिख जाएगा, ये कितना बेनिफिशियल है। अब जो third ingredient and the last ingredient है वो है एलोवेरा जेल। आप चाहें तो फ्रेश एलोवेरा को मिक्सी में ग्राइंड करके भी डाल सकते हैं। तो मैं यहाँ पे two spoon aloe vera gel add कर दूंगी। ये मार्केट का एलोवेरा जेल है। अब आपको देखना है मैजिक। जी हाँ, इन सबको मैं अच्छे से मिक्स करूँगी। आपको ये दिखेगा कि ये कितना थिक हो जाएगा और ये बिल्कुल वाइटिश कलर का हो जाएगा। तो ये हमारा हेयर मास्क जो हमने अभी तैयार किया ना, हेयर ऑयल बोल रहे हैं आप इसे, बहुत ही फ़ायदेमंद है। आगे आप ज़रूर देखिए मैं इसे कैसे अप्लाई करने वाली हूँ अपने हेयर्स पे। और मैं आपको बता देती हूँ कि वीक में कम से कम इसे दो बार ज़रूर लगाएं। तो ये आपको दिख रहा होगा कि बिल्कुल इसका कलर चेंज हो चुका है, बिल्कुल थिक हो चुका है और ये कितना ब्यूटीफुल दिख रहा है ना। और ये फ़ायदेमंद भी बहुत ज़्यादा करता है आपके हेयर्स पे। तो आपसे रिक्वेस्ट है कि इसे अप्लाई ज़रूर करें। आपके बालों की जो भी समस्या है ना, आपके बाल बहुत कमज़ोर है, आपके बाल की अच्छी ग्रोथ नहीं है, सारा कुछ इसमें आपको रेमेडी मिल जाएगा। तो इसे मैं आपको दिखा देती हूँ कैसे लगाना है। तो बस थोड़ा सा लेना है और इस तरह से थोड़ा थोड़ा आप इसे।
इस तरह से आप सेक्शन में कर लें और इसे बिल्कुल रूट्स तक आप अच्छी तरह से लगाएं। मैं आपको करके थोड़ा सा दिखा रही हूँ, बिल्कुल टिप से लेके बॉटम तक इसे लगाना है, बिल्कुल अच्छी तरह से इसे अप्लाई करना है पूरे हेयर्स पे और इसे लगा के आपको एटलीस्ट हाफ एन आवर तक रहने देना है। उसके बाद इसे कोई भी माइल्ड शैम्पू से आप शैम्पू कर लें। ये गाइस बहुत ही फ़ायदेमंद है आपके हेयर्स के लिए, आप ज़रूर अप्लाई करें अपने हेयर्स पे और धीरे-धीरे इसका इफ़ेक्ट आपको दिख जाएगा। बस इसी तरह अच्छी तरह से इसे अप्लाई कर लेना है। होप आपको वीडियो हेल्पफुल लगी होगी, तो कमेंट करके ज़रूर बताएं। Thank you.